वहाँ से मेरी लाइफ चेंज हो गई। मैंने कहा यार एक शक्ति है, गॉड है। तो मैंने कहा नहीं, अब ये अगर हमारी वो प्रार्थना सुनते हैं, हम पे वो ध्यान देते हैं, तो हमको भी ज़रा ध्यान देना पड़ेगा।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मशहूर कॉमेडियन जॉनी लीवर का वीडियो निकल कर आया है सामने। इस वायरल वीडियो में देखोगे कि जॉनी लीवर कर रहे हैं खुलासा कि जब उन्हें शराब की लत लगी हुई थी, इस कदर वो शराब पीते कि दिन रात शराब के नशे में चूर रहते थे, तब जाके उन्हें रियलाइज हुआ कि भगवान खुदा अल्लाह एक है। जी हाँ दोस्तों, और बहुत बड़ा खुलासा किया इन्होंने एक इंटरव्यू में जिसमें कि अनुपम खेर भी है। पर दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि एक और वीडियो निकल के सामने आया है, एक हमारे हिंदू भाई जिनका नाम है शिवाजी, उन्होंने कहा है कि मैं मानता हूं कि खुदा अल्लाह एक है, भगवान एक है, लेकिन वो मेरी मर्जी कि मैं उसे कैसे पूजा करूं। इस पर इन्होंने सवाल किया एक मियाँ भाई को, तो हमारे मियाँ भाई जिनका नाम है डॉक्टर जाकिर नायक, उन्होंने जो करारा जवाब दिया है हिंदू भाई शिवाजी को, वो शिवाजी भाई भी कह रहे हैं कि उन्हें ऐसा जवाब आज से पहले कोई हिंदू पंडित भी नहीं दे सका। दोस्तों आइए इस बेहतरीन वीडियो को आप देखिए और आप अपनी राय कमेंट में जरूर लिखें कि आप क्या सोचते हैं जो जॉनी लीवर ने उसके बारे में, और साथ ही साथ जो हमारे हिंदू भाई शिवाजी ने कहा उसके बारे में, और जो जबरदस्त जवाब दिया है इनको हमारे डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने उसके बारे में। और अगर आप सच्चे मुसलमान हैं तो इस वीडियो को जरूर से हर जगह शेयर करना ना भूलें।
उस दिनों मैं बहुत पिया करता था, बहुत शराब पीता था मैं। तो अब मैं 15-16 साल हो गया मुझे छोड़े हुए, शराब नहीं पीता हूँ।
छोड़े हुए बिल्कुल ही।
वहाँ से मेरी लाइफ चेंज हो गई। मैंने कहा यार एक शक्ति है, गॉड है।
हम्म
तो मैंने कहा नहीं, अब ये अगर हमारी वो प्रार्थना सुनते हैं, हम पे वो ध्यान देते हैं, तो हमको भी ज़रा ध्यान देना पड़ेगा, वहाँ भी और यहाँ भी।
हम्म हम्म।
हम कोई गलत रास्ते पे,
और आपने काम वाम भी छोड़ दिया था इस पूरे
मैंने काम छोड़ दिया था क्योंकि मैं सेवा कर रहा था।
हाँ।
मैं अच्छा बहुत काम आता था। मैंने कहा नहीं मैं
thank you, आपने मौका दिया। अभी अभी मैंने सुना है कि हिंदुइज्म में प्रतिमा के जरिए पूजा किया जाता है वगैरह वगैरह। तो मैंने भी कुछ पढ़ा है, सुना है, देखा भी है और हर धर्म के इसमें जाकर मैंने उनके जरिए से पूजा भी किया है। सिखिज़म, बुद्धिज़्म, हिंदुज़म और क्रिश्चियनिटी में भी देखता हूँ। सभी में परमात्मा, कोई बोलता है परमात्मा एक है, कोई बोलता है परमेश्वर, कोई बोलता है अल्लाह, ये सब नामों के है। लेकिन अगर अपने दिल से अगर दुनिया में देखे समझे तो परमेश्वर एक ही है। अभी प्रतिमा के जरिए हिंदुइज्म में एक ही परमेश्वर को देखा जाता है, वो प्रतिमा को परमेश्वर नहीं मानते, उसके जरिए वो परमेश्वर पैरामा एटॉमिक फोर्स का वो इबादत करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, अरदास करते हैं। कोई पूजा बोलता है, अरदास बोलता है, they different different things for different different mind. तो मैं तो समझो बाय बर्थ हिंदू हूँ, लेकिन मुझे रुचि परमेश्वर, अल्लाह, जीसस क्राइस्ट, ये जो नाम है एक बड़ी महान शक्ति के जरिए मैं विश्वास रखता हूँ। इन सब कपड़ों में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं, कुछ नहीं। मैं परमेश्वर को मानता हूँ, अल्लाह को मानता हूँ, जीसस को मानता हूँ, बुद्धिस्ट को मानता हूँ, the whole thing. मेरा धर्म क्या है, क्या आप बता सकते हैं कि मेरा धर्म क्या है?
भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा है। उन्होंने कहा है कि मैं by birth I am Hindu, mean मैं पैदाइशी hindu हूँ, लेकिन मैंने क्रिश्चियनिटी पढ़ी, बुद्धिज़्म पढ़ा और कहा कि मैं क्रिश्चियन में जाके प्रेयर किया हूँ और बुद्धिस्ट में जाके किया हूँ। मेरे सुनने में ये ना है कि इस्लाम में किया हूँ।
नहीं, बोला मेरी जेब में भी है, दिल में भी है,
आपने कहा नहीं, तो जेब में भी है, दिल में भी इस्लाम,
दिल में भी है।
भाई साहब हर मजहब के वहाँ गए, वो पूछना चाहते हैं कि मेरा धर्म क्या है, मेरा धर्म क्या है। उसके पहले उन्हें दो चीज़ कहा कि हम ईश्वर को प्रतिमा के जरिए पूछते हैं, और कहा कि कई नाम है, ईश्वर, परमात्मा, गॉड, अल्लाह। फिर कहा मेरा धर्म क्या है। तीन भाग है सवाल के। पहली बात मैंने कहा कि ये प्रतिमा के जरिए इबादत करना कोई किताब में नहीं लिखा है। आप अपना खुद का धर्म बनाएंगे। आपका नाम क्या है वैसे?
शिवाजी।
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 शिवाजी। पूरा नाम क्या है?
शिवाजी सुखदेव वारुले।
शिवाजी वारोले।
हाँ,
शिवाजी वारोले। तो हमें उस तरीके से इबादत जिस तरीके से धार्मिक किताबों में लिखा है। कुरान में लिखा है किससे इबादत करो, सजदा करो। हिंदुइज्म में भी लिखा है दंड नमस्कार, पता है दंड नमस्कार? उसमें कहा षष्टांग। षष्टांग पता है?
साष्टांग, साष्टांग।
षष्टांग मतलब, षष्टांग मतलब 8 अंग आपके हिस्से के जमीन पे लगना चाहिए। 8 अंग, 8 हिस्से आपके अंग के जमीन पे लगना चाहिए। 8 अंग, माथा, नाक, 2 हाथ, 2 घुटने और 2 पैर।
अब मेरे तो सब मेरी तो एक ही टांग है, एक स्वर्ग में गई है, तो मैं साष्टांग कैसे कर सकता हूँ?
8 हो गए ना? हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। मिसाल के तौर पे कुरान में लिखा है, आम तौर पे अगर सूरह निसा में सूरा नंबर 4 आयत नंबर 101, 102, 103 में, अगर आप तकलीफ में अगर खड़े रह के नमाज नहीं पढ़ सकते, बैठ के पढ़ो, बैठ के नहीं पढ़ सकते लेट के पढ़ो। आप घोड़े पे भी पढ़ सकते, ऊंट पे भी पढ़ सकते, समझे ना? मिसाल के तौर पे उसका मतलब आप खड़े नहीं सकते, बैठ के पढ़ो, बैठ के नहीं तो लेट के। तो 8 नहीं 7 है ना, 7 नहीं तो 6 भी चलेगा, जितने उतने।
नमाज कबूल हो, लेकिन 8 है और 8 होके बोलेंगे मैं 7 करूंगा तो गलत है। 8 है तो 8 करना चाहिए, बैठ सकते हो तो बैठ के करो, आप समझे ना। अगर खड़े सकते तो खड़े रहना आपके लिए ज़रूरी है, मैं खड़े सकते फिर बोलूंगा बैठ के पढ़ो तो सही बात नहीं। तो उस तरीके से इबादत करना जिस तरीके से लिखा है कुरान में या वेद में। आप तहकीक करेंगे तो कुरान में लिखे है सुजूद के बारे में सिजदा करना, हिंदू धार्मिक किताबों में लिखा है साष्टांग, बाइबल में पढ़ेंगे, बाइबल में भी लिखा है in the book of Genesis, book of Genesis chapter number 17 verse number 3, क्या Abraham fell on his face and prayed to God. Book of Numbers chapter number 20 verse number 6 में कि मोजेस एंड एरन वो धरती पे गिरे, जमीन पे गिरे और अपना माथा टेक के खुदा की इबादत की। Fell on his face and prayed to God. लिखा है बुक ऑफ जोशुआ में चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 14 में, Joshua fell on his face and prayed to God. Joshua ने मुंह के बल जमीन पे गिरा और खुदा की इबादत की। ईसा अलैहिस्सलाम, आप गॉस्पेल पढ़ेंगे ऑफ मैथ्यू में, took a few step forward in Garden of Gethsemane, fell on his face and prayed to God. Garden of Gethsemane पे मुंह के बल गिरे और खुदा की इबादत की। मैं पूछता हूँ, कोई भी खिलाड़ी या एक्रोबैट मुंह के बल अगर गिर सकता है, जिस तरीके से मुसलमान पढ़ते उससे बेहतर गिर नहीं सकता है। तो किस तरीके से पढ़ना चाहिए, धार्मिक किताबों का मुताला कीजिए। आप अपने खुद के तरीके से शुरू करेंगे तो ये गलत है, आप समझ रहे ना। आपका दूसरा सवाल, खुदा बोलो, अल्लाह बोलो, जीसस बोलो, कुरान में आए थे सूरह इसरा सूरा नंबर 17 आयत नंबर 110, कुल उदुल्लाह अविदुर रहमान अय्यमा तदु फलाल अस्माउल हुस्ना। कहो अल्लाह या रहमान, जो भी कहो, लेकिन बेहतरीन नाम कहो, सही नाम कहो, क्योंकि अल्लाह के सबसे बेहतरीन और अच्छे ब्यूटीफुल नेम्स हैं। कुरान मजीद में कहा गया है कि आप कोई भी नाम से अल्लाह को पुकारो, लेकिन सही नाम से पुकारो। और कुरान मजीद में अल्लाह के 99 नाम हैं, अल हकीम, रब, अर रहीम, हिकमत वाला, रहमत वाला, और सबसे ऊंचा नाम है अल्लाह। ये जो कुरान मजीद में लिखा है कि अल्लाह के सबसे बेहतरीन नाम है, सूरह इसरा सूरा नंबर 17 आयत नंबर 110 के अलावा सूरह तहा सूरा नंबर 20 आयत नंबर 8, सूरह अराफ सूरा नंबर 7 आयत नंबर 180 और सूरह हशर सूरा नंबर 56 आयत नंबर 24 में कहा गया है कि सबसे बेहतरीन नाम है अल्लाह ताला के। लेकिन हम मुसलमान अल्लाह को अल्लाह के लफ्ज़ से क्यों बुलाते हैं? क्योंकि ये अरबी लफ्ज़ अल्लाह में मिलावट नहीं है, बाकी सब लफ्ज़ में मिलावट है। मिसाल के तौर पे गॉड लो, गॉड में एस ऐड करेंगे तो हो जाता है गॉड्स, कुरान में कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। अगर हम गॉड पे ऐड करते DESS हो जाता है गॉडेस, मुअन्नस खुदा, फीमेल गॉड। इस्लाम में ना मेल गॉड है ना फीमेल गॉड। अल्लाह क्या कोई जिन्स नहीं। अगर मैं ऐड करता हूँ फादर, हो जाता है गॉड फादर, वो मेरा गार्डियन है, वो मेरा गॉड फादर है, वो मेरा देखभाल करने वाला है। इस्लाम में अल्लाह अब्बा या अल्लाह फादर जैसा कोई चीज़ नहीं। अगर मदर ऐड कर हो जाता है गॉड मदर। इस्लाम में कोई अल्लाह अम्मी अल्लाह मदर नहीं है। अगर मैं टिन प्रीफिक्स करता हूँ गॉड के आगे हो जाता है टिन गॉड, मतलब फेक गॉड, मतलब बनावटी खुदा। इस्लाम में कोई टिन अल्लाह नहीं है। इसीलिए मुसलमान अल्लाह को अरबी लफ्ज़ अल्लाह से पुकारना बेहतर समझते बनिस्बत गॉड। आप लोग परमात्मा, आत्मा परमात्मा, ईश्वर परमेश्वर, कुछ भी लो उसके मिलावट है। अगर मैं कहूँगा देव हो जाता है देवी, हो जाता है देवता, देव देवियां देवता, आप समझे, खुदा, खुदाओ, खुदादाद, सब में मिलावट है। इसीलिए अब मुसलमान पसंद करते अल्लाह को अल्लाह के लफ्ज़ से बुलाना। आपका आखिरी सवाल, आपका आखिरी सवाल, आपका नाम क्या आपने कहा? शिवाजी क्या?
Shivaji Warule.
Warule. आपका आखिरी सवाल, क्या आप कौन सा धर्म फॉलो करते? आपका धर्म है शिवाजी वारुले का धर्म, शिवाजी वारुले का धर्म। ये सही धर्म नहीं है। आपको मानना चाहिए खुदा का धर्म, अल्लाह का धर्म, और वो धर्म सबसे बेहतरीन उस धर्म के बारे में लिखा है ये कलाम। मैंने कहा ना इंस्ट्रक्शन मैनुअल, ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल कुरान है जो खुदा का आखिरी कलाम है, जिसमें लिखा है किस तरीके से इंसान को अपनी ज़िंदगी बसाना चाहिए, किस तरीके से इबादत करना चाहिए और क्या चीज़ करना चाहिए। मैं खुद के ऊपर फॉलो करने लगूंगा तो नया धर्म ईजाद करूंगा। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप कुरान मजीद को पढ़िए, उसका तर्जुमा पढ़िए, अंग्रेजी में पढ़िए, हिंदी में पढ़िए, मराठी में पढ़िए और इस पे अमल कीजिए। फिर मैं कहूँगा आप वो धर्म मान रहे जो खुदा का धर्म है। Hope that answers the question.
Thank you.